सब्सक्राइब कीजिए इंफराटेक यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स इंफराटेक यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चली शुरू करते हैं इस वीडियो को लेटस गेट स्टार्टेड इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि सैमसंग के तरफ से पहला आउटडोर 4K TV लाँच हो गया है उस TV का नाम है टेरेस इस 4K TV की TV से आप कड़ी धूप में भी आसानी से आउटडोर कंडिशन्स में एंटर्टेन्मेंट कर सकते हैं अभी तक आप अपने लिविंग रूम और हॉल में ही TV लगाते थे लेकिन अब सैमसंग ने इसको बदल दिया है सैमसंग ने दुनिया का पहला आउटडोर 4K TV लाँच कर दिया है जिसका नाम रखा गया है टेरेस इस TV की खासियत यह है कि इसे आप घर के बाहर या टेरेस पर या आउटडोर कंडिशन्स में लगा सकते हैं इस TV को IP55 की रेटिंग मिली है जिसका मतलब है कि वाटर और डस्ट रेजिस्टेंट है यह टीवी आउटडोर में शांदर एक्सपिरियंस के लिए इसमें 2000 nits की ब्राइडनेस दी गई है यानि आप इस टीवी से आउटडोर में एक अच्छी टीवी का अनन ले सकेंगे Samsung ने अपने इस टेरेस टीवी को तीन वेरियंट में लॉंच किया है जिसमें 55 इंच, 65 इंच और 75 इंच की मॉडल है तीनो वेरियंट की प्राइस 55 इंच, मॉडल की प्राइस 3,455 डॉलर, 65 इंच मॉडल की प्राइस 4,999 डॉलर, 75 इंच वेरियंट की प्राइस 6,499 डॉलर रखी गई है अपने इस टेरेस टीवी को लेकर Samsung ने कहा है कि इस पर लेदर की कोटिंग है इसके अलावा इसमें बिल्ट इन HD बेस्ट ही रिसीबर दिया है जिसकी मदद से एक ही केबिल के जरीए 4K वीडियो, ओडियो और पावर की सप्लाई होगी टीवी में 20 वाट के दो स्टीकर्स हैं इसके अलावा डोल भी डिजीटल प्रस का भी सपोर्ट है टीवी में 3 HDMI और 1 USB, 1 LAN, Bluetooth और इंटरनेट का सपोर्ट है सेमसंग के इस टेरियस टीवी को अमेरिका और कैनेडा में लाँच किया गया है और इस साल के लास्ट तक जर्मनी, औस्टेलिया, न्यूजलेंड और अधर कंट्रीज में लाँच किया जाएगा तो ये पहला दुनिया का आउटडोर TV है, 4K TV है आउटडोर जो की लाँच हो गया है इंडिया में जैसी लाँच हो जाएगा, हम आपको बता देंगे, जब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ के साथ चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलें इस बीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं आपसे नई बीडियो में थैंक्स पर वाचिंग दिस बीडियो, थैंक्स